आज यहाँ जनसंवाद और सहयोग कार्यक्रम जो भारतीय जनता पार्टी का चलता है, उसमें कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हम लोगों के सामने आए हैं। एक है कि एस एफ सी जो बिहार में है, लगभग बीस हजार मजदूरों के हकमारी करने का काम कर रहा है। दो हज़ार सत्रह के अक्टूबर में प्रति बैग छः रुपया चौरानवे पैसा पचास किलो वेट के जो बैग होते हैं उसकी आय उनको प्राप्त होती थी। पटना उच्च न्यायालय के आदेश के बाद इसका फिर से जांच किया गया और दो हज़ार बाईस के अप्रैल में इसका नौ रुपया दस पैसा पर बैग किया गया। और अभी कुछ मजदूर साथी आए थे कि इसको सरकार इम्प्लीमेंट नहीं कर रही है। अक्टूबर में यही बढ़कर नौ रुपया बीस पैसा प्रति बैग उनको प्राप्त होना है, जो नहीं मिल रहा है। ये न्याय उचित नहीं है। दूसरा एक महत्वपूर्ण विषय आया है कि ओ बी सी कमीशन, जिसको ई बी सी के तौर पर नीतीश कुमार जी ने यहाँ गठन किया था, आज के तारीख तक चुनाव भी नगर निकाय के खत्म हो गए, लेकिन आज तक किसी को ये पता ही नहीं कि उस आयोग के रिपोर्ट में आया क्या। रिपोर्ट नीतीश कुमार जी की सरकार ने आयोग बनाया सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के निर्देश के बाद, और उसके बाद आज तक आयोग का रिपोर्ट नहीं आया। बिहार राज्य सर्वेक्षण ये राजस्व विभाग के द्वारा यहाँ हजारों बच्चे पटना में इसके आंदोलन कर रहे हैं, ना सरकार सुन रहे हैं ना इस पर कोई कार्रवाई कर रही है। तो मैं गंभीरता के साथ बिहार की सरकार नीतीश कुमार जी को दो चीज़ों से स्पष्ट तौर पर कहना चाहता हूं कि नीतीश कुमार जी अब सामंती प्रतीक होकर दिखते हैं और दूसरा सांप्रदायिक हो गए। इसलिए हमने कहा कि सामंती दिखते हैं कि अब भारतीय रेल को भी रोककर बिहार के मुख्यमंत्री रेल को रोककर आम लोगों को कष्ट देकर अपनी गाड़ी पास करा रहे हैं।
लेटेस्ट खबरों के लिए देखते रहिए M U Z news और ताज़ा अपडेट पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।